दोस्तों white discharge यानि कि जो सफेद पानी होता है वो लड़कियों में महिलाओं में होना बहुत ही ज्यादा कमन होता है white discharge कभी-कभी आपको अधिक मात्रा में हो जाता है इसके thickness और consistency जो होती है वो कहीं न कहीं घड़ती और बढ़ती रहती है तो ऐसे में महिलाओं कैसे समझ पाएं कि उन्होंने pregnancy concept की है क्योंकि pregnancy के शुरुवाती दिनों में आप इस लक्षन के थूँ समझ सकती है कि आपने गर्ब धरन किया है तो white discharge का गाड़ा होना, तेजी से फ्लो में होना, क्या ये pregnancy का ही लक्षन होता है या फिर ये कुछ और भी हो सकता है तो ये जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में देनी वाली हूँ, तो जानने के लिए दोस्तों इस वीडियो को पूरा इंतर देखेगा, कहीं पे भी skip ना करिएगा नमस्कर दोस्तों, मैं पूचा स्वागत करती हूँ आपका, अपने इस चैनल प्रेगन से टिप्स और इन्फॉर्मेशन में इस नई वीडियो के साथ दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल बटन है, उसे प्रेस करना ना भूलिएगा टाकि ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकिशन आपसे निस नहों, तो चलिए दोस्तों ये वीडियो शुरू करते हैं, दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता देती हूँ, कि वाइट डिस्चार्ज, यानि कि सफेद पानी महिलाओं में होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता ह और ये महिला के प्रजिनन सक्ति के स्वस्थ होने को दर्साता है, जी हाँ दोस्तों जिन महिलाओं को लडगियों को वाइट डिस्चार्ज अच्छा होता है, उन महिलाओं को आगे चलके कंसीव करने में कोई भी दिकत नहीं होती है, जो प्रेगनेंट नहीं होती है, उन मह को ये वाइड डिस्चार्ज अधिक हो सकता है इसकी consistency थोड़ी ठिक हो सकती है गाड़ी हो सकती है ovulation के दौरान hormones change आपके बहुत अधिक होते हैं progestron hormone बनने से इस दौरान यानि ovulation के दौरान आपको अधिक वाइड डिस्चार्ज होता है जिससे कि अगर आप इस दौरान relation maintain करते हैं तो आपके conceive करने के chances बहुत अधिक बन जाते हैं तो ये ovulation के time पे आपको गर्ब धरन करने में बहुत अधिक मदद करता है दूसरा दोस्तों ये कि ovulation से ठीक पहले यानि कि जब आपके period समाप्त हो जाते हैं उस time पे ये white discharge आपको light हो सकता है हलका हो सकता है और जब आपका ovulation समाप्त हो जाता है आपके periods दौरान से आने वाले होते हैं तो उस time पे भी ये white discharge जो है वो light हो जाता है तो इस तरीकी से इस white discharge की consistency धढ़ती बढ़ती रहती है इसके अलावा जब आप pregnant होते हैं आप conceive करते हैं तो शुरुवाती दौर में ही यानि कि पहले दूसरे तीसरे चौथे हफते में लगातार ये जो white discharge है आपको बहुत अधिक मात्रा में हो सकता है गाढ़ा हो सकता है और ये आपको तेजी से होने लगता है तो इसका कारण इस दौरान आपके शरीर में रोजिस्ट्रोन और एस्ट्रोजन नमक हार्मोन बनने की वज़े से होता है इन हार्मोन का इस्तर बहुत तेजी से बढ़ने लगता है जिस वज़े से भी आपको इस दौरान वाइट डिस्चार्ज होने लगता है लेकिन दोस्तों आप सवाल ये है कि ये white discharge होने से क्या आप समझ सकते हैं शुटवाती दौर में ही कि आपने pregnancy conceive की है तो आपको बता दूँ कि आप white discharge के भरोसे ही न रहें आपका white discharge बहुत अधिक और गाढ़ा हो रहा है तो आप ये समझे कि आपने pregnancy conceive कर लिए क्योंकि हो सकता है कि ये आपके दुबारा से ovulation का समय निकटा रहा हो तो आप इससे idea नहीं लगा सकती है ये pregnancy का एहम लक्षन नहीं है pregnancy को confirm करने के लिए आपको pregnancy test kit के थूँ टेस्ट करना चाहिए जिससे आप सटीक idea लगा लेंगे कि आपने pregnancy conceive की है इसके अलावा दोस्तों अगर आपको normally ये white discharge जो है पीली रंका हो रहा है हरी रंका हो रहा है इसमें जलन हो रही है ये गाढ़ा है या फिर ये बहुत ज़्यादा बदबुदार है ये normally या फिर pregnancy की दौरान अगर आपको इस तरीकी के लक्षन दिखाए देते हैं अपने white discharge में तो समझ जाए कि कहीं न कहीं ये आपको infection दे रहा है आपको संक्रमित कर रहा है तो ये कहीं न कहीं urinary track infection हो सकता है तो UTI की समझ आपको इस दौरान हो सकती है अगर आपका ये white discharge रंग बदलता है या फिर जलन और बदबुदार होता है तो इस चीज़ का आपको अच्छ charge के साथ साथ ठकान होना बहुत अधिक नीन दाना उल्टी होना मितली होना mood swings की समझ्या हो रही है या फिर आपको बहुत जादा चिर्चड़ापन हो रहा है सिर में दरदगर आपके बहुत जादा हो रहा है ऐसी सारी conditions अगर आपके साथ हो रही है तो may be कि कहीं न कहीं आप नहीं रुकी है तो यह थी दोस्तों जानकारी white discharge के संबंद में I hope यह वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को like जरू करिएगा share करिएगा thanks for watching दोस्तों फिर मिलूंगे आपसे next video में till then stay happy stay healthy